नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UP NHM ANM फार्मासिस्ट lab technician जिला आवंटन होल्ड करके रखा गया है। कुछ अभ्यर्थियों का पहली लिस्ट में नाम नहीं, जिला आवंटन लिस्ट में नाम नहीं, अभ्यर्थी परेशान नहीं। दोस्तों परेशान एकदम ना हो, क्योंकि दोस्तों उन अभ्यर्थियों को होल्ड करके रखा गया है। जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि फार्मासिस्ट के अभ्यर्थी जो हैं, और इसके साथ दोस्तों जितनी सीटें थीं 490 सीटें जो है फार्मासिस्ट की थी, जिसमें 480 ही सीट जो है पर अभी जिला आवंटन हुआ, 10 सीट होल्ड करके रखा गया है। उसी हिसाब से दोस्तों मैं आप लोग को lab technician का भी दिखा रहा हूँ और एएनएम का दोस्तों जितनी सीटें थीं सभी पर आ गया है। बहुत से अभ्यर्थी करें सर मेरा जो है शॉर्ट लिस्ट वाले में नाम था लेकिन इसमें नाम नहीं है। दोस्तों मैं आप लोग को बता रहा हूँ, आप फिर से एक बार चेक करिएगा, नाम ज़रूर है, क्योंकि अट्ठावन सौ तिहत्तर मैंने आप लोग को बताया था कि अट्ठावन सौ तिहत्तर पोस्ट टोटल जो है एएनएम की है, सभी पर जो है जिला आवंटन सभी अभ्यर्थियों का आ गया है अट्ठावन सौ तिहत्तर का। जिन अभ्यर्थियों को नहीं मिल रहा वो बहुत ध्यानपूर्वक से एएनएम बहनें जांच करें। अभी मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। और देखिए दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं, यह देखिए दोस्तों अट्ठावन सौ तिहत्तर अभ्यर्थी जो शॉर्ट लिस्ट हुए थे सभी लोगों का जो है दे दिया गया है। ये अट्ठावन सौ तिहत्तर अभ्यर्थियों का जो है जिला अलॉटमेंट है। ये एएनएम बहनों का है, सभी जो एएनएम बहनें हैं इनका सभी का आ गया है। अगर शॉर्ट लिस्ट वाले लिस्ट में नाम है तो इसमें भी नाम है, बहुत ध्यानपूर्वक से वह चेक करें। अब बात आती है lab technician. Lab technician के लिए कुछ अभ्यर्थियों को होल्ड करके रखा गया है दोस्तों, मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। लेकिन उससे पहले दोस्तों जो मैं इसके पहले एक वीडियो बनाया था कि जिसमें अट्ठावन सौ तिहत्तर पोस्ट सीटें हो रही हैं, वो मैं एक, एक बार आप लोग को दिखा दूँ। यहाँ से दोस्तों देख सकते हैं, जो मैं इसमें इसके पहले यह वीडियो बनाया था, जो कटाफ बताया था, देखिए कटाफ उसी के इर्द गिर्द गई हुई है, देख लीजिए यहाँ पर आप लोग। और देखिए अट्ठावन सौ तिहत्तर पोस्ट टोटल थी और अट्ठावन सौ तिहत्तर पोस्ट जो है शॉर्ट लिस्टिंग हुआ भी है दोस्तों। जो मैंने सर्वे बताया था वही हुआ है दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पर 813 सीटें एन यू एच एम में थी, अट्ठासी सौ सैंतीस जो है मैटरनल हेल्थ में, आर बी एस के में चार सौ इकतालीस और फिफ्टींथ फाइनेंशियल में सात सौ बत्तीस, टोटल आठ सौ अट्ठावन सौ तिहत्तर पोस्ट हैं। अब चलते हैं lab technician की तरफ। यहाँ से दोस्तों देख सकते हैं ये जो इसमें दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं लिस्ट ऑफ उनतीस सौ अट्ठारह पोस्ट। हाँ, इसमें दोस्तों टोटल सीटें थी लगभग बत्तीस सौ, बत्तीस सौ समथिंग, इकतीस सौ कुछ सीटें थी, बत्तीस सौ मान के चलिए। कुछ अभ्यर्थियों को होल्ड करके इसमें रखा गया, बहुत से अभ्यर्थियों का नाम नहीं है जो lab technician के अभ्यर्थी हैं दोस्तों, क्योंकि उनका कुछ मैटर अभी आप लोग को वो भी लिस्ट देखने को मिलेगी। जैसे फार्मासिस्ट के जो दस अभ्यर्थियों को रोका गया है, वैसे ही lab technician वाला भी लिस्ट आप लोग को देखने को मिलेगा। वो आप जब वीडियो, जब नोटिफिकेशन आ जाएगा दोस्तों, मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा कि किन किन अभ्यर्थियों का हुआ है। आप अपना जो है रजिस्ट्रेशन नंबर मिलान कर सकते हैं और उनको भी मौका दिया जाएगा, ये दिया जाएगा दोस्तों, वो अपना मेल आईडी चेक करते रहें, क्योंकि मेल आईडी पे ही आपके पास मैसेज आएगा और एनएचएम की साइट पर जो है वो जो दस अभ्यर्थी हैं उनका भी आएगा, प्लस जो है ये lab technician के अभ्यर्थी हैं उनका भी जो है अपडेट उसी साइट पर आएगा। तो आप साइट बार बार देखा करिए और मैं अपने वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक यह अपडेट पहुंचाता रहूँगा। वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, जिससे यह अपडेट और अभ्यर्थियों तक पहुँच दिया जाए, पहुँचा दिया जाए, क्योंकि जिन अभ्यर्थियों का होल्ड है उनको भी नियुक्ति मिलेगी। आप लोग घबराएं ना दोस्तों, नियुक्ति उनको भी मिलेगी, बस आपके बाद उनको जो है जिला आवंटित कर दिया जाएगा। वेटिंग लिस्ट वाले अभ्यर्थी घबराएं ना, पच्चीस फरवरी के इर्द गिर्द वेटिंग लिस्ट आ जाएगी, बीस फरवरी तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएंगे। स्टाफ नर्स का भी जो है जिला आवंटन बनकर तैयार हो गया है, कभी भी स्टाफ नर्स का भी जिला आवंटन पीडीएफ आपको देखने को मिल जाएगा और उसका भी समय बीस फरवरी के इर्द गिर्द ही है रहेगा दोस्तों, क्योंकि बीस के बाद आगे जो है पंद्रह मार्च तक, पंद्रह मार्च के पहले पहले जो है यह सब प्रक्रिया पूरी हो जानी है। अगर आचार संहिता लग जाएगी तो यह नहीं होगा, क्योंकि वेटिंग लिस्ट फर्स्ट और वेटिंग लिस्ट सेकंड दोनों निकलेगी। जो वेटिंग लिस्ट में अभ्यर्थी हैं परेशान ना हो, इस लिस्ट में पचास प्रतिशत सीटें खाली जाएंगी। बहुत से अभ्यर्थी का एक से कई प्रोग्राम में हुआ है, यह मैं कई बार आप लोग को बता चुका हूँ। और डीवी के लिए दोस्तों बहुत सावधानी पूर्वक आप लोग डीवी कराइएगा, जिससे वहाँ पर कोई दिक्कत ना हो। नहीं तो आजकल दलाल बहुत घूम रहे हैं, दलालों के चक्कर में एकदम ना पड़िएगा दोस्तों। दलाल पैसा ले लेंगे, आपसे कहेंगे मैं इस C S C P S C यहाँ पे डॉट सेंटर पे करा दूंगा, जिला अस्पताल पे करा दूंगा, तो दोस्तों कुछ नहीं होगा। जो भी अब होगा सी एम ओ सर के माध्यम से होगा, जैसा आपका नंबर रहेगा उस हिसाब से आपको C S C P S C dot centre ये सब अलॉट किए जाएंगे, जैसा आपका नॉलेज रहेगा। तो ये दोस्तों अभी आपके पास डीवी रह गया है, तो डीवी आप कभी भी जाके करा सकते हैं। जो भी अभ्यर्थियों का फाइनली शॉर्ट लिस्ट हो गया है वो लोग अपना कल ही जाकर, कल ही जाकर रिपोर्ट कर ले दोस्तों, कल जाकर रिपोर्ट कर लें। रिपोर्टिंग टाइम जो है आपको बीस फरवरी से पहले ही करना है। कभी भी जाकर आप वहाँ पर डीवी करा के अपना कार्यभार ग्रहण करें। यह अपडेट जो है दोस्तों बहुत बड़ी है और थोड़ी सी चूक हो जाएगी तो आप जो है इस भी नौकरी से जो है डिबार हो जाएंगे, फिर आपको अगली भर्ती देखनी पड़ेगी, क्योंकि आगे वेटिंग लिस्ट वाले अभ्यर्थियों को भरेंगे, सीट एक भी खाली नहीं जाएगी। तो इसलिए आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थियों तक पहुंचाएं। जहां पर भी हुआ है आप जाकर वहां डीवी कराएं, कार्यभार ग्रहण करें, भले ही दूर है दोस्तों, क्योंकि आगे म्यूचुअल ट्रांसफ़र होता रहता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।